बिस्मिल्लाहिम रह्मान ररहीम, Assalamualaikum and welcome to Lake Cricket Show with Basya Faliyu उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त खेरा उफियद से होंगे, ठीक ठाक होंगे दोस्तो सीरीज मुकमल हो चुकी है, पाकिस्तान और स्री लंका की सीरीज जो है वह मुकमल हो चुकी है आज की इस वीडियो में हम डिस्किस करने जा रहे हैं, पॉइंट्स टेबल की लेटेस्ट सूर्तेहाल को काउन से टीम जो है वो किस पॉजिशन पर मौजूद है ICC Test Championship में पर पाकिस्तान ने कितनी तरक्य की, पाकिस्तान की टीम ने दोस्तों बहुत बड़ी छलांग यहां पर लगाई यहां उसने डेली जेके, न्यूजिलेंड, स्री लंका, इंग्लेंड जासी बड़ी बड़ी टीमों को पीछे चोड़कर नमबर तीन की पॉजिशन जो है वो अपने नाम की, क्या standing है इस टेबल की मुकमल information हासल करने के लिए आईए देख लेते हैं टेबल को कि टेबल जो है वो किस तरह से अब मौजूद है अगर हम बात करते हैं दोस्तों यहाँ पर टीम की तो इंडिया की टीम ने 7 मैचे अपने नाम की है 7 मैचे में उन्होंने जो है वो फता हासल की 360 पॉइंट के साथ वो इस वगत कहलीजे के नमबर एक की पॉजिशन पर मौजूद है इसी तरह अगर हम बात करते हैं उनके रन रेट की तो उनका रन रेट जो है वो बहुत ज़्यादा हाई है दोस्तों और एक कहलीजे के फेवरेड टीम जो है वो दिखाई दे रही है फाइनल के लिए जहां उनका रन रेट दो आशारिया आठ नोसाथ का है इसी तरह अगर हम बात करते हैं अस्ट्रेलिया की टीम की तो अस्ट्रेलिया की टीम ने यहां पर आठ मैचेस खेले पांच मैचेस भी उनको फता हुई दो मैचेस जीते दो मैचेस जो हार हुई एक मैच ड्रॉ हुआ वर 216 पॉइंट के साथ वो कह लीजे के नंबर दो की पर है एक आशारिया चार छे पांच की रन उसस है इसी तरह अगर हम बात करते हैं यहां पर पाकिस्तान की टीम की जो के नंबर छे की पॉजिशन पर थी लेकिन सिरिलंका को इस सीरीज में शिकस्त देने के बाद पाकिस्तान की टीम के पॉइंट असी हो गए और वह नंबर सिरिलंका की टीम की नंबर चार पर मौझूद है चार मैंचे में से एक मैंच जीता असी पॉइंट से इंके लेकिन पाकिस्तान की बेहतर रून रेट की वज़ा से पाकिस्तान की टीम जो है वो नंबर तीन की पॉजिशन पर मौझूद है इसी तरह इंग लैंड की बात करे और इसी तरह घ्रह हम बात करते हैं बढंगलदेश और South Africa की टीम की तो उन्हों बन आप तक कोई कोई points हाल नहीं कि South Africa और England की और Australia की शीरीज Kings 5 matches की योशिल्येंड और Australia की series है इस तीन मैच आप देखना होगा कि पॉइंट सेबल पर ये सीरीज जो है वो कितना फरक करती है बरहल पाकिस्तान की टीम का बहुत ही अच्छा दोस्तों सफर जो है वो शुरू हो चुका है ICC Test Championship का अब देखना होगा कि बंगलादेश की टीम जो है वो पाकिस्तान में आएगी या नहीं तो यकीनी तोर पर ये पुस्तान की टीम को भी हरा सकती है जैसी इक परफॉर्मस हमने से दिलंका के खिलाफ देखी और पाकिस्तान की टीम को दो मैंच में हराती है अब तnınpert्जह में कि ये पाकिसान आती है या नहीं वैसे मेरे हिसाब से करना की प्यौनगाल दिम को नावथ देनी चाहिए के बाद फिर उनको कहें कि आप आए आकर टैस्ट मैचेस के लिए बंगलादेश की तीम के अगर हम बात करते हैं तो वो T20 मैचेस खेलने के लिए राजी है पाकिसाम ने लेकिन टैस्ट मैचेस वो नहीं खेलना चाहती तो यह एक बहुतर हाल हो सकता है इस चीज का और अगर बंगलादेश की तीम नहीं आती पाकिसान की खेलाफ नहीं खेलती दोस्तों लोस होगा पाकिसान की टीम को बहुत ज्यादा जहां 120 points पाकिस्तान को मिल सकते हैं इस सीरीज के खेलने के बाद दो मैचिस जीतने के बाद वहां उनको points जो है वो सिरफ और सिरफ 40 मिलेंगे अब देखना होगा कि पाकिस्तान और PCB का cricket board जो है वो इस चीज़ को कैसे handle करता है तो दोस्तो यही है इस points table की सूरतेहाल जहां पाकिस्तान की टीम ने बहुत बड़ा जंप लगाया और वो नंबर तीन की position पर आचुकी हालिया सीरीज मों कमद हुई जहां man of the match and man of the series का आवार्ड आभी दली को दिया गया और पाकिस्तान ने सीडिलंका के खिलाफ दूसरा test match जो है वो 263 run से अपने नाम किया और series को एक सिफर से win किया दोस्तो कैसी रही आपको ये वीडियो लगी मतलब कह लिए पाकिस्तान की position जो हो इतनी इंप्रूव हुई तो आपको कैसा लग रहा है इस मुतलिक अपनी राइका इस argument box में जरूर करिये और आपको क्या लगता है कि पाकिस्तान की टीम मजीद improvement कर सकती है या नहीं इस मुतलिक भी हमें जरूर बताएए अपना ख्यार रखे दूआ में याद रखे और इस वीडियो को like and share करना ना बूलिए और cricket से जुरू मजीद वीडियोस हासिल करने के लिए हमारे इस चैनल क सब्सक्राइब करने के साथ बैल के निशान को जरूर दबाएए अपना ख्यार लखे दूआ में याद रखे मिलते हैं जल्द है आपको एक नई वीडियो के साथ अब तक के लिए अपने होस्ट वासिफ अली को अजाज़त दीए बाई बाई टेक कियर अल्लहाफीज